नमस्कार दोस्तों, 25 सितंबर 2021 के डेली न्यूज़ एनालिसिस में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन सी इंपॉर्टेंट Current Affairs की न्यूज़ हम लोग डिस्कस करेंगे। पहली न्यूज़ जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है INDIA U.S. BILATERAL TALKS। आज ही मैं एक और आर्टिकल आपके साथ डिस्कस करूंगा जहां पे हमारी मोदी जी की बात यूएस की वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस जी से हुई। At the same point of time US और INDIA की BILATERAL TALKS चल रही हैं in context of PM Narendra modi and Joe Biden meeting with each other. तो दोनों लोग मिलकर एक दूसरे के साथ बातचीत कर रहे हैं। बातचीत में ऑब्वियस सी बात है COVID-19, फिर क्लाइमेट चेंज, डायस्पोरा का इंपॉर्टेंस, इन सब चीजों को लेकर बातचीत होगी। मोदी जी ने बोला कि आगे एक ट्रांसफॉर्मेटिव डिकेड होने वाला है, अगले 10 सालों में जो रिश्ते हैं वो बहुत बुरी तरीके से बदल जाएंगे। बाइडन ने बोला कि एक नया चैप्टर है। तो अच्छी अच्छी बातें यहाँ पे कही गई हैं। ओके, फिर आप देखिए दोनों लीडर्स ने बात की for ensuring stability in the Indo Pacific, Quad partners के साथ डेवलपमेंट, इन सब चीजों के बारे में बात हो रही है। हालांकि बातचीत में जो दोनों साइड की तरफ से स्टेटमेंट्स निकल के आए हैं उसमें एसिमेट्री भी देखने को मिली है। जैसे फॉर एग्जांपल INDIA में जो हमारे मोदी जी ने स्टेटमेंट दिया वहां पे टॉपिक ऑफ ट्रेड पे बहुत इंपॉर्टेंस दी गई। देखिए बिल्कुल सही किया मोदी जी ने, यहाँ पे ट्रेड बहुत जरूरी है। यूएस एक ऐसी कंट्री है जिसके साथ INDIA का पॉजिटिव ट्रेड ऑफ मतलब ट्रेड बैलेंस है, मतलब हम वहां पे एक्सपोर्ट ज्यादा करते हैं, इंपोर्ट कम करते हैं। लेकिन ट्रेड को इतनी इंपॉर्टेंस देना जो बाइडन के स्टेटमेंट में नहीं नजर आया है। एक तो ये आप कह सकते हो कि एसिमेट्री यहां पे देखने को मिली है। प्लस ओवरऑल अगर आप देखें तो और बोल बच्चन टाइप की बातें बहुत बोली गई हैं कि भाई जो जो बाइडन के प्रेसिडेंट, मतलब जो बाइडन जो यूएस के प्रेसिडेंट है वो कह रहे हैं कि हमारी जो रिलेशनशिप है वो डेमोक्रेटिक वैल्यूज में है। अगर आप देखो तो यूएस सबसे पुरानी डेमोक्रेसी है, INDIA सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है। 4 मिलियन इंडियन अमेरिकन्स रहते हैं यूएसए के अंदर, तो यूएस की जो भी सरकार प्रो INDIA होगी उसको ये 4 मिलियन इंडियन अमेरिकन्स वोट देंगे। फिर हमारे मोदी जी ने Gandhi ji idea of trusteeship of the planet की बात करी। ट्रस्टीशिप ऑफ द प्लेनेट मतलब कि ओवरऑल इस प्लेनेट को सस्टेनेबल तरीके से आगे बढ़ाने के लिए सबको अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज प्ले करनी है, इक्विटेबल तरीके से रिस्पॉन्सिबिलिटी बांटनी है। और यहाँ पे क्लाइमेट वाला एंगल निकल के आता है। अभी क्लाइमेट वाले एंगल पे INDIA की बात सुनने के मूड में ज्यादा है नहीं अमेरिका, तो ये सब बातें देखिए यहाँ पे करी गई हैं। INDIA U.S. रिलेशंस की बात की जाए तो 5 पिलर्स ऑफ कॉपरेशन को आइडेंटिफाई किया गया। ये 5 पिलर्स ऑफ कॉपरेशन कौन-कौन से हैं? Power and energy efficiency, responsible oil and gas, renewable energy, sustainable growth और लेटेस्ट ऐड हुआ है इमर्जिंग फ्यूल्स। अच्छा एक और बात, जब भी आप यूपीएससी के आंसर राइटिंग करते हैं ना, अगर आप इस प्रकार से ये 5 pillars as it is mention कर सके, डेफिनेटली आपको थोड़े ज्यादा नंबर मिलेंगे।
क्योंकि क्या है ना कि जनरल टर्म्स में तो हर कोई लिख सकता है कि भाई पावर के फील्ड में, ऑयल एंड गैस के फील्ड में, रिन्यूएबल एनर्जी की फील्ड में, सस्टेनेबल ग्रोथ के फील्ड में, लेकिन फाइव पिलर्स ऑफ कॉपरेशन में आप ये पांच हेड्स लिखो और इन पांच हेड्स के अंदर कुछ स्टैटिस्टिक्स के साथ अपने आंसर को इनरिच करो। अगर इस प्रकार से आप अपने आंसर्स लिखते हैं यूपीएससी में, definitely it gives a positive impact on the mind of answer checker. Trade surplus की बात की जाए तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि INDIA का ट्रेड सरप्लस पॉजिटिव है यूएस के साथ। यूएस इस पर्टिकुलर चीज को थोड़ा सॉर्ट आउट करना चाहता है, यूएस जो डिपेंडेंस है इंपोर्ट्स के ऊपर उसको कम करना चाहता है। और मैं आपको एक बात बता दूं, जब यूएसए चाइना के अगेंस्ट अपनी डिपेंडेंस, इंपोर्ट डिपेंडेंसी को कम करना चाह रहा है तो in the long term INDIA को भी इसका नुकसान होगा। ऐसा नहीं हो सकता है कि यूएस चाइना से इंपोर्ट डिपेंडेंसी कम करने की कोशिश करेगा तो INDIA से इंपोर्ट करता ही रहेगा, नहीं, ये नहीं होने वाला है। आगे बात की जाए तो US is the fifth biggest source of FDI into INDIA. US से ज्यादा एफडीआई केवल मॉरिशस, सिंगापुर, नीदरलैंड्स, जापान से आई है। अब आप बोलोगे सर कि ये मॉरिशस, सिंगापुर, नीदरलैंड ये तो छोटे-छोटे देश है when compare to US. चलो हम समझते हैं कि जापान एक बड़ा देश है, बट मॉरिशस और सिंगापुर और नीदरलैंड्स की बात करो तो इनकी इकोनॉमी तो यूएस से बहुत छोटी है और यूएस इतना अच्छा दोस्त है तो यहां से इन्वेस्टमेंट कैसे ज्यादा आ रही है? तो आपको पता होना चाहिए मॉरिशस एक टैक्स हेवन है, सिंगापुर में कॉर्पोरेट टैक्स रेट्स बहुत कम है, तो यूएस की ही बहुत बड़ी बड़ी जायंट ट्रांसनेशनल कंपनीज जाके इन कंट्री में हेडक्वार्टर्स बनाती हैं और फिर एफडीआई भेजती हैं। तो ऐसा लगता है कि वो एफडीआई सिंगापुर मॉरिशस से आ रही है, समझ गए। General studies paper two BILATERAL agreements में न्यूज आपको काम आएगी। ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हैं अगर आप कर सकते हैं दोस्तों, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है तो click the join button if possible. Instagram पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं और वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा। नेक्स्ट न्यूज पे चलते हैं। Blue Planet Prize for NHPC's 510 megawatt Teesta 5 power station. तो ये जो नेशनल हाइड्रो पावर कॉर्पोरेशन का 510 मेगावाट का तीस्ता 5 पावर स्टेशन है जो कि सिक्किम में है, इसको कन्फर किया गया है Blue Planet Prize. कि ये Blue Planet Prize देता कौन है? तो इंटरनेशनल हाइड्रो पावर एसोसिएशन देता है। इंटरनेशनल हाइड्रो पावर एसोसिएशन एक London based non profit membership association है जो कि साइमल्टेनियसली 120 देशों में ऑपरेट कर रहा है। ये जो पावर स्टेशन है इसको बिल्ड, ओन और ऑपरेट किया जाता है एनएचपीसी के द्वारा। और ये जो अवार्ड है तीस्ता 5 पावर स्टेशन का, ये अनाउंस किया गया during the World Hydro Power Congress 2021। तब सबसे खास बात यह है कि इस अवार्ड को देने के पैरामीटर्स क्या हैं, व्हाट आर द पैरामीटर्स, तो समझिए तीस्ता 5 पावर स्टेशन को ये अवार्ड देने की बातचीत की जा रही है 2019 से। 2019 में एक सस्टेनेबल असेसमेंट हुआ। ये सस्टेनेबल असेसमेंट किसने करवाया? तो आईएचए ने करवाया। Lead assessors of the IHA ने ये सस्टेनेबल आप कह सकते हो ये असेसमेंट करवाया। आईएचए तो इंटरनेशनल हाइड्रो पावर एसोसिएशन और उसके ऊपर चल दोगे कि देखिए ये जो असेसमेंट हुआ है तीस्ता 5 पावर स्टेशन का, ये कौन से पैरामीटर्स पे हुआ है? तो पैरामीटर्स लिखे हैं HSAP में, hydro power sustainability assessment protocol. तो तीस्ता 5 पावर स्टेशन को ये जो Blue PLANET PRIZE दिया गया है इंटरनेशनल हाइड्रो पावर एसोसिएशन, इसके लिए 2019 में एक सस्टेनेबिलिटी असेसमेंट कराया गया था और किसके पैरामीटर्स के हिसाब से कराया गया था? Hydro power sustainability assess protocol के पैरामीटर्स के हिसाब से कराया गया था। अब सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि ये hydro power sustainability assessment protocol है क्या। तो बात ये होती है कि जब भी कहीं पे डैम बनता है, अभी हाइड्रो पावर में तो डैम का है ही इन्वॉल्वमेंट, जब भी कहीं पे डैम बनता है, पावर प्लांट बनता है, रिजर्वायर बनता है, तो उस पर्टिकुलर इलाके में सोशल चेंजेस भी आते हैं, फिजिकल चेंजेस भी आते हैं। किसी एक पर्टिकुलर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के पॉजिटिव और निगेटिव दोनों ही इंपैक्ट होते हैं, चाहे एनवायरमेंट की बात हो चाहे सोशल इंपैक्ट की बात हो। तो अब ऐसे केसेस में एक 2000 में रिपोर्ट आई थी वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स की, ठीक है, एक रिपोर्ट आई थी वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स की 2000 में, और उस समय पे बहुत सीरियस बेसिस पे जो हाइड्रो पावर सेक्टर में हाइड्रो डैम्स बनाए जाते हैं, इनकी सस्टेनेबिलिटी के ऊपर सवाल उठाया गया। वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स ने उस समय की अपनी रिपोर्ट में बोला कि भाई ये जो अलग-अलग जगहों पे डैम बन रहे हैं ना, इनके निगेटिव इंपैक्ट ज्यादा है, पॉजिटिव इंपैक्ट कम है। तो ओवरऑल एक जो डैम बनाया गया है उसकी ओवरऑल सस्टेनेबिलिटी कितनी अच्छी है, इस बात को असेस करने के लिए एक प्रोटोकॉल बनाया गया। उस प्रोटोकॉल का नाम था HSAP, hydro power sustainability assessment protocol. ऐसा बोला गया कि इस प्रोटोकॉल के हिसाब से अगर कोई डैम काम करता है तो उस डैम के जो ओवरऑल इंपैक्ट होंगे वो पॉजिटिव होंगे, ठीक है। और इस प्रोटोकॉल को बनाने में वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम ने भी अपने इनपुट्स दिए। ओके, इक्वेटर प्रिंसिपल्स को यहाँ पे इंक्लूड किया गया। क्या है इक्वेटर प्रिंसिपल अभी देखेंगे। वर्ल्ड बैंक सेफगार्ड पॉलिसीज के भी रिकमेंडेशंस थे, international finance corporation performance standards के हिसाब से बनाया गया। तो overall international hydro power association ने इंटरनेशनल बॉडीज के साथ ठीक से बातचीत करके ये प्रोटोकॉल बनाया, HSAP protocol. फिर ये इक्वेटर प्रिंसिपल क्या होता है? तो it is a risk management framework adopted by financial institution. देखिए सोशल, एनवायरमेंटल और इकोलॉजिकल जो रिस्क होते हैं प्रोजेक्ट फाइनेंस में, इसको असेस करने के लिए एक रिस्क मैनेजमेंट फ्रेमवर्क बनाया गया जिसको बोला जाता है इक्वेटर प्रिंसिपल। तो इस इक्वेटर प्रिंसिपल्स को भी ध्यान में रखा गया। ओके, अच्छा, ये जो इक्वेटर प्रिंसिपल्स हैं ये मैं कहां पे मेंशन्ड है? तो ये इक्वेटर प्रिंसिपल मेंशन्ड है वर्ल्ड बैंक की सेफगार्ड पॉलिसीज में, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन के परफॉर्मेंस गाइडलाइन, परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड्स और सस्टेनेबिलिटी गाइडलाइंस में। Basically in the performance standards of IFC, in the safeguard policy of World Bank and in the sustainability guidelines of International Hydropower Association, ये इक्वेटर प्रिंसिपल्स लिखे हुए हैं और इन इक्वेटर प्रिंसिपल्स को ध्यान में रखा गया है HSAP को बनाने में, hydro power sustainability assessment protocol को बनाने में। आई होप चीजें थोड़ी क्लियर हो गई। जनरल स्टडीज पेपर 3 इंफ्रास्ट्रक्चर कंजर्वेशन और एनवायरनमेंट में न्यूज काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है Airbus A330 multi role tanker transport A330 MRTT for the IRF फायदा और the IAF Indian air force.
बेसिकली ये एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है। देखिए INDIA यहाँ पे कुछ ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट खरीदने के मूड में है। मैं बता दूं INDIA के पास already six Russian made Ilyushin 78 mid air refuellers हैं। अच्छा, मैं आपको एक और बात बता दूं, ये एक ऐसा ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट INDIA खरीद रहा है जिसमें एक जगह से दूसरी जगह लोगों को ट्रांसपोर्ट भी कर सकता है, आर्मी को, लॉजिस्टिक्स को, साथ साथ मिड एयर रिफ्यूलिंग भी की जा सकती है। मिड एयर रिफ्यूलिंग क्या होता है कि जो बड़े बड़े जहाज होते हैं जिनके अंदर बहुत सारा फ्यूल होता है, तो जो फाइटर जेट्स हैं वो इन बड़े बड़े जहाजों के पास जाएंगे और वो फाइटर जेट्स को फ्यूल प्रोवाइड कर देगा वो जहाज। मतलब उस जहाज के अंदर इतना सारा फ्यूल होता है कि ये जो फाइटर जेट्स हैं वो मिड वे अपनी रिफ्यूलिंग कर सकते हैं इन जहाजों के थ्रू। ऐसे बहुत से हॉलीवुड की मूवीज में इस प्रकार के मिड एयर रिफ्यूलर्स आपको देखने को मिले भी हैं। तो ये कॉन्ट्रैक्ट ऐसा लगा था कि रशिया को मिल जाएगा, 9000 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट है, बट INDIA ने ये कॉन्ट्रैक्ट दिया है यूरोपियन एविएशन जायंट Airbus को। Airbus, देखिए अब Airbus के तो बहुत सारे जो कॉमर्शियल प्लेन्स हैं इसमें भी हम लोग आए दिन बैठते ही हैं। आप देखिए INDIA में दो ही मेन एयरप्लेन बेचने वाली कंपनी है, एक तो है Airbus और एक है आपकी बोइंग। हालांकि दोनों ही यूएस बेस्ड कंपनीज हैं, इन्होंने अपनी ब्रांचेस दुनिया भर में खोल रखी हैं। तो अब रशिया के हाथ से 9000 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट चला गया मिड एयर रिफ्यूलर्स का। बावजूद इसके Russia is the biggest supplier of arms to INDIA. आपको बता दूं रशिया और INDIA जल्दी ही कॉन्ट्रैक्ट साइन करने वाले हैं for the joint production of fifth generation stealth fighter aircraft at an estimated cost of thirty billion dollar. अच्छा, एक और बात बता दूं आपको, इससे पहले भी A three thirty multi role tanker aircraft खरीदने में इंटरेस्ट दिखाया था इंडियन एयरफोर्स ने। यह बात है 2010 की। 2010 में ऑलमोस्ट इस बात पे फाइनलाइजेशन हो गया था कि ये ए थ्री थर्टी के multi role tanker transport aircraft खरीदे जाएंगे, बट उस समय पे सिलेक्शन प्रोसेस के ऊपर थोड़ी आवाज उठाई गई फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा। ऐसा लगा कि A three thirty M R T T बहुत महंगा मिल रहा है, तो 2010 में इसको नहीं खरीदा गया। फाइनली इसको यहाँ पे अब कॉन्ट्रैक्ट दे दिया गया है, तो ये खरीदा जाएगा। ये A three thirty multi role tanker transport aircraft कुछ इस प्रकार का आपको नजर आएगा। ये एयरक्राफ्ट उड़ रहा है और इस इनलेट के थ्रू ये फाइटर एयरक्राफ्ट रिफ्यूल कर रहा है। तो ये जो A three thirty eight is a modified version of Airbus A three thirty, एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की तरह भी काम करता है और मिड एयर रिफ्यूलर की तरह भी काम करता है। इसमें 110 टन ऑफ फ्यूल होता है, 45 टन ऑफ कार्गो ये कैरी कर सकता है और एक A three thirty mid air refueller बहुत सारे फाइटर प्लेन्स को at the same point of time refuel कर सकता है। General studies paper 3 defence में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है Indian Council of Medical Research stops use of ivermectin HCQ for COVID nineteen treatment. देखिए रिसेंटली कुछ गाइडलाइंस इशू की गई हैं, किसके द्वारा? तो एक नेशनल टास्क फोर्स बनाई गई COVID-19 के लिए, ये आपको पता होगा, शुरुआत से हम लोग एडिटोरियल में इसकी बात करें। ये बनाई गई एम्स के द्वारा और ICMR के द्वारा। ओके, इस नेशनल टास्क फोर्स ने और एक ज्वाइंट मॉनिटरिंग ग्रुप भी बनाया गया। इन दोनों ने मिलकर रिकमेंडेशन दी है, मीटिंग हुई थी 20 अगस्त को, कि भाई एक काम करते हैं, रिवाइज्ड गाइडलाइंस है कोविड 19 की, कि एक काम करते हैं कि IVERMECTIN का प्रयोग और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन का प्रयोग अभी के लिए बंद कर देना चाहिए। क्या होता है कि जब भी किसी पर्सन को कोविड 19 से रिलेटेड बहुत सीवियर इन्फेक्शन होता था तो उसमें IVERMECTIN, HCQ इस प्रकार की कुछ दवाइयां दी जाती थी। हालांकि अभी भी रेमडेसिविर दे सकते हैं, टोसिलिजुमैब दे सकते हैं, लेकिन IVERMECTIN और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन नहीं देना है। उसका रीजन क्या बताया गया है, मैंने आपको पहले भी कई बार न्यूमरस टाइम्स बता रखा है कि जो HCQ है इससे बहुत सीवियर हार्ट अटैक की प्रॉब्लम्स देखी गई हैं, हार्ट डिसऑर्डर्स देखे गए हैं और IVERMECTIN के भी ऐसे बहुत सारे साइड इफेक्ट्स हैं। तो ऐसा कहा जा रहा था बहुत सारे एक्सपर्ट्स के द्वारा कि IVERMECTIN, हाइड्रोक्लोर, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन, इवन रेमडेसिविर, ये कुछ ऐसी दवाइयां हैं जिससे ओवरऑल कोविड 19 में कुछ फायदा मिलता नहीं है। इनफैक्ट कभी-कभी दवाइयां मॉर्टेलिटी कॉज कर देती हैं, तो भी आप क्यों देते हो कोविड 19 से सफर करने वाले सीरियस पेशेंट्स को ये दवाइयां। तो अभी के लिए HCQ को और IVERMECTIN को लिस्ट से निकाल दिया गया है। तो भले क्लिनिकल ट्रायल चल रहा हो तो क्लिनिकल ट्रायल के समय पे आप दवाई दे दो किसी को, लेकिन ओवरऑल नॉर्मल कोर्स में किसी पेशेंट को अब IVERMECTIN और HCQ नहीं दी जाएगी। इसका एक रीजन और बताया गया है कि बहुत सारी ऐसी स्टडीज हुई हैं जिसने ये बताया है कि मॉर्टेलिटी रिस्क बहुत ज्यादा होता है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन से, और इसका जो मॉर्टेलिटी बेनिफिट है, मतलब इंसान को ठीक करने वाला बेनिफिट है HCQ का, वो बहुत कम है। तो HCQ से मरने के चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं और ठीक होने के चांस वैसे देखा जाए तो कम है। तो उसके चलते ही यहाँ पे इस हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन को हटा दिया गया है रिवाइज्ड गाइडलाइंस में। अब अगर ऐसी बात थी तो पहले ही यार इसको नहीं रखना चाहिए था, पहले आपने क्यों रखा है HCQ और IVERMECTIN को? बहरहाल चलिए उस पर क्वेश्चन करना यहाँ पे ठीक नहीं है। ओके, और ये जो डिसीजन है ये इसलिए भी लिया गया है क्योंकि रिसेंटली कोविड 19 के जो केसेस हैं INDIA में कम कर हो रहे हैं। At the same point of केंद्र सरकार ने राज्यों से और यूनियन टेरिटरी से साफ साफ बोला है कि आप स्ट्रिक्ट विजिलेंस रखिए। हम लोग almost second surge of the pandemic के मिडल में, मतलब कहने का मतलब ये कि देखिए पैंडेमिक सेकेंड वेव शुरू हुई, शुरू हुई, शुरू हुई, अभी वो खत्म नहीं हुई, अब वो नीचे की तरफ जा रही है। तो पहले केसेस उठे या अप्रैल मई वाला जो समय था बड़ा डेंजरस था, लेकिन अब केसेस नीचे जा रहे हैं। अभी भी सेकेंड वेव खत्म नहीं हुई, हम सेकेंड वेव के डाउनवर्ड फेज में। अगर हमने डाउनवर्ड फेज में ध्यान नहीं रखा तो फिर थर्ड वेव एकदम से उठेगी और हमारी हो जाएगी हालत खराब। GS paper 2 health issues में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज है STATE FOOD SAFETY INDEX। देखिए तीसरा STATE FOOD SAFETY INDEX release हो गया। फूड सेफ्टी की बात की जाए तो it is a critical and important aspect for society, ये बात हम जानते हैं।
Food safety refers to healthy and hygienic handling of food at all levels of the chain so that illness from contaminated food can be prevented. मतलब कि खराब खाना खा से खा के जो लोग बीमार पड़ जाते हैं, ये सब चीजें अवॉइड करने की जरूरत है। फूड की हाइजीनिक और हेल्दी हैंडलिंग की जरूरत है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से पूरी दुनिया की 10% आबादी बीमार पड़ती है due to consumption of contaminated food. हर साल चार लाख बीस हजार लोगों की मौत होती है due to consuming contaminated food, और इन चार लाख बीस हजार लोगों में से एक लाख पच्चीस हजार बच्चे होते हैं जिनकी उम्र पांच साल से कम है। तो ये जो पैरामीटर्स हैं, ये जो स्टैटिस्टिक्स हैं, ये काफी डिस्टर्बिंग है। तो फूड सेफ्टी को INDIA में इंक्रीज करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है जिसका नाम है FSSAI, food safety and standard authority of India. और यही ऑर्गेनाइजेशन समय समय पे सर्वे करा के state food safety index release करता है। इस state food safety index ranking में स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को तीन कैटेगरी में बांटा गया है। पहली कैटेगरी में 20 बड़े स्टेट्स हैं, दूसरी कैटेगरी में 8 स्टेट्स हैं, वो छोटे वाले स्टेट्स हैं, तीसरी कैटेगरी में सारी की सारी यूनियन टेरिटरीज हैं। अब जब ये रैंकिंग्स रिलीज हुई state food safety index की, तो इस रैंकिंग्स में देखिए ऑब्जर्वेशंस क्या निकल के आ रहे हैं। जो पहली कैटेगरी थी जिसमें 20 बड़े स्टेट्स थे, गुजरात ने सबसे बेस्ट परफॉर्म किया है फूड सेफ्टी इंडेक्स में, 100 में से 72 पॉइंट्स है गुजरात के। उसके बाद केरला और तमिलनाडु आते हैं सेकंड और थर्ड नंबर पे। टॉप 10 में उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल, कर्नाटका और तेलंगाना आते हैं। अगर लार्ज स्टेट्स में सबसे गंदी पोजीशन है तो वो है बिहार की twenty position, Andhra Pradesh at nineteen, Rajasthan at eighteenth. जो सेकंड कैटेगरी जिसमें स्मॉल स्टेट्स हैं उसमें नंबर 1 पे है गोवा, उसके बाद मेघालय, उसके बाद मणिपुर। सबसे गंदी रैंक है मिजोरम की, लास्ट है, 8वें नंबर पे है मिजोरम सेकंड कैटेगरी में। उसके बाद यूनियन टेरिटरी वाली अगर लिस्ट को आप देखते हो तो जम्मू एंड कश्मीर में बेस्ट फूड सेफ्टी है, Andaman and Nicobar second number पे और national capital territory of Delhi third number पे। सबसे गंदी यूनियन टेरिटरी फूड सेफ्टी में है लक्षद्वीप, जिसको 18 पॉइंट ही मिले 100 में से। फूड सेफ्टी इंडेक्स जब इसको निकाला जाता है तो 5 पैरामीटर्स के बेसिस पे निकाला जाता है। एक है human resources and institutional data जिसको 20% वेटेज है, कॉम्प्लियंस अलग अलग फूड सेफ्टी लॉ से इसको 30% वेटेज है, food testing infrastructure and surveillance इसको 20% वेटेज है, training and capacity building 10%, consumer empowerment 20%। तो इन पैरामीटर्स के बेसिस पे ये फूड सेफ्टी इंडेक्स निकाला जाता है। जनरल स्टडीज पेपर 2 में न्यूज आपको काम आएगी, पीसीएस में भी इस प्रकार के सवाल बन सकते हैं, मेंस में तो ये न्यूज खासा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं SCO PEACE MISSION 2021। ये जो PEACE MISSION 2021 की काउंटर टेररिज्म मिलिट्री ड्रिल है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, रिसेंटली अभी रशिया में खत्म हुई है। वैसे अगर इस SCO की पीसफुल मिशन एक्सरसाइजेस के बारे में बात की जाए तो ये जॉइंट काउंटर टेररिज्म एक्सरसाइज है, मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है, जिसको हर 2 साल में एक बार कंडक्ट करवाया जाता है। और इस एक्सरसाइज के थ्रू SCO मेंबर स्टेट्स के बीच में जो क्लोज रिलेशंस हैं उनको बढ़ाया जाता है। Best practices armed forces of SCO nation एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। आप सोचिए, देखिए कितनी दुख की बात है, एक्सरसाइज का नाम है जॉइंट काउंटर टेररिज्म एक्सरसाइज।
और यहाँ पे चाइना और पाकिस्तान इन्वॉल्व है, जो कि टेररिज्म के सबसे बड़े प्रमोटर हैं पूरी दुनिया में। तो this is basically a very unfortunate thing कि टेररिज्म को सबसे ज्यादा प्रमोट करने वाली कंट्रीज यहाँ पे ओवरऑल इन एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कर रही हैं। बहरहाल आठ SCO मेंबर्स ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया, China, Russia, Kazakhstan, Tajikistan, Kyrgyzstan, India, Pakistan, Uzbekistan. Iran is the new permanent member of SCO. चार हजार मिलिट्री पर्सनल्स यहाँ पे इन्वॉल्व हुए, लगभग साढ़े पांच सौ चाइना के थे, ठीक है। तो ये मिलिट्री एक्सरसाइज हो गई, याद रखिएगा। Peaceful mission is the name of the military exercise. SCO की joint counter terrorism military drill है, रिसेंटली रशिया में हुई है। GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। फिर global internet freedom, China emerges as worst abuser. देखिए यह तो हमको पता ही है कि भाई चाइना बहुत गंदा अब्यूजर है इंटरनेट का। ये जो रिपोर्ट रिलीज की जाती है ये एक US based non for profit entity Freedom House द्वारा रिलीज की जाती है, ओके। और क्या बोला जा रहा है कि internet freedom, a term that includes digital rights, freedom of information and right to internet access, has declined for the eleventh year in a row worldwide. तो लगातार 11 सालों से हमने देखा जा रहा है कि पूरी दुनिया में जो इंटरनेट फ्रीडम है वो कम हो रही है। सबसे बेकार इंटरनेट फ्रीडम है आपकी चाइना के अंदर। सबसे बुरा डिटेरिएशन इंटरनेट फ्रीडम में हुआ है म्यांमार में, बेलारूस में, युगांडा में, ओके। यहाँ पे स्टेट फोर्सेज ने क्रैकडाउन सा किया है इलेक्टोरल और कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस के ऊपर। चाइना की भी अगर बात की जाए तो China was ranked as the worst environment for internet freedom in the seventh year in a row. लगातार सात सालों से चाइना बिल्कुल नीचे है। और ऐसा बोला जा रहा है कि दुनिया भर की सरकारें ऐसे टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स को अपने कंट्रोल में लेके आ रही है, मतलब ऐसे सॉफ्टवेयर्स और स्पाईवेयर के नेटवर्क्स को यूज कर रही हैं, ओवरऑल टेक्नोलॉजिकल प्लेटफॉर्म्स की ऑटोनॉमी को वायलेट करने की कोशिश कर रही हैं, जो भी बिजनेसेस उनके इलाकों में ऑपरेट कर रहे हैं उनके ऊपर सेंसरशिप और सर्वेलेंस लगाने की कोशिश कर रही हैं। इस प्रकार की बातें इस रिपोर्ट में करी गई हैं। इस रिपोर्ट ने बोला है कि 45 कंट्रीज की अथॉरिटी, जिसमें INDIA भी एक कंट्री है, उन्होंने टारगेटेड स्पाईवेयर खरीदा है, एक्सट्रैक्शन टेक्नोलॉजी खरीदी है लोगों के ऊपर स्नूपिंग करने के लिए। फिर नाइजीरिया, हंगरी, मैक्सिको, म्यांमार, इनके रिकॉर्ड्स भी यहाँ पे काफी बताए गए हैं। फिर नॉट फॉर प्रॉफिट ने 60 कंट्रीज को कैटेगराइज किया है। It has categorized more than 60 countries based on 9 key internet controls to document how government sponsor and control digital space. तो कुल मिला के इंटरनेट फ्रीडम पूरी दुनिया में कम हो रही है। इस पर्टिकुलर रिपोर्ट को रिलीज कौन करता है? तो रिलीज करता है, याद रखिएगा, Freedom House. Global internet freedom report को रिलीज करता है फ्रीडम हाउस। सबसे गंदी इंटरनेट फ्रीडम कहां पे है? चाइना में, याद रखिएगा। अगर देखा जाए तो INDIA के कंटेक्स्ट में बात की जाए तो मई 2020 से लेकर जून 2021 के बीच में वो 9 फैक्टर्स जिसके ऊपर ओवरऑल इनको चेक किया जाता है, नाइन सॉरी, जिस वो एट फैक्टर्स, हर एट फैक्टर को INDIA ने ब्लॉक किया। जैसे INDIA में सोशल मीडिया को भी ब्लॉक किया गया है, डेलिबरेट डिसरप्शन हुआ है कम्युनिकेशन नेटवर्क्स का, मैनिपुलेशन हुआ है ऑनलाइन डिस्कशंस का by pro government commentators, introduction of a new law increasing surveillance and restricting anonymity. इन सब चीजों के ऊपर INDIA ने निगेटिवली काम किया है, इसलिए INDIA को भी क्रिटिसाइज किया गया है इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में। फ्रीडम हाउस ने यह भी बोला है कि हमने ये जो रिपोर्ट निकाली है, हमने 88% ऑफ the world's internet population को एसेस किया है और हमें यह पता चला कि इसमें से 72% आबादी ऐसे देशों में रह, रहती है जिन देशों में ऑनलाइन एक्टिविटीज की वजह से लोगों के ऊपर अटैक हुए हैं, लोगों को मारा गया है। तो मतलब 88% ऑफ द इंटरनेट आबादी वाले देशों को इस रिपोर्ट ने असेस किया है, जिसमें 72% लोग ऐसे देशों में रह रहे हैं जिन देशों में ऑनलाइन एक्टिविटीज की वजह से लोगों के ऊपर अटैक हुआ है, लोगों को मारा गया। यहाँ पे एक और डाटा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, एक वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है 2021 की। ये वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में INDIA का नंबर क्या है? 180 नेशंस में से 142nd। इस वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स को कौन रिपोर्ट करता है, कौन रिलीज करता है? रिपोर्टर्स सैन फ्रंटियर्स और रिपोर्टर्स वॉर विदाउट बॉर्डर्स, जिस आप कह सकते हो ये ऑर्गेनाइजेशन का नाम है। वैसे रिपोर्टर्स सैन फ्रंटियर्स, इसके ऊपर यूपीएससी प्रीलिम्स में सवाल आया। ठीक है भाई, तो इंटरनेट फ्रीडम की बात हमने कर ली। इतना याद रखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या है, global internet freedom report release करता है फ्रीडम हाउस। फ्रीडम हाउस क्या है ये भी पूछा जा सकता है, तो US based not for profit entity है। जी हाँ, फ्रीडम हाउस का नाम लेके आपसे पूछा जा सकता है कि ये क्या है, तो this is a US based not for profit entity. General studies paper 2 international reports में न्यूज आपको काम आएगी। कुछ और न्यूज देख लेते हैं। BJP defence affidavit in SC on caste census. देखिए, मैंने कल के ही करंट अफेयर्स में आपके साथ डिस्कस किया है और आज के में भी बात हुई थी हल्की फुल्की कि भाई देखिए, साफ साफ सेंट्रल गवर्नमेंट ने साफ साफ बोल दिया है कि देखिए कास्ट सेंसस हम करंट सेंसस के साथ, करंट जो डेसेनियल सेंसस चलता है ना 2021 का 10 साल में, तो उसके साथ हम इसको रिलेट नहीं कर सकते। सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस भी आया था 2011 में और उसमें कितनी गलतियां थी। कर्नाटका में जो कास्ट सेंसस कराया गया है उसकी रिपोर्ट्स को भी कर्नाटका सरकार ने रिलीज नहीं किया है। तो इन सब बातों के बेसिस पे यह बात बहुत सेफली कही जा सकती है कि कास्ट सेंसस एक बहुत एडमिनिस्ट्रेटिवली चैलेंजिंग एक्सरसाइज है। क्योंकि जब केंद्र सरकार ने बोला कि अभी कास्ट सेंसस तुरंत नहीं हो सकता है, तो बहुत सारी राज्य की सरकारें क्रिटिसाइज करने लगी केंद्र की सरकारों को। बहुत सारी सरकारों क्या है कि तुरंत कास्ट सेंसस करा दो और कास्ट के हिसाब से रिजर्वेशन दे दो, हमको वोट मिल जाए। लेकिन देखिए यहाँ पे गवर्नमेंट क्या बोल रही है, गवर्नमेंट बोल रही है कि देखिए ये सेंसिटिव मुद्दे हैं और इन सेंसिटिव मुद्दों को इंप्लीमेंट करने से पहले इसके ऊपर बहुत डिबेट करनी पड़ेगी, बहुत थॉट प्रोसेस लाना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे केंद्र सरकार ये बोल रही है कि बेहतर ये रहेगा कि पहले इस प्रकार का सेंसस सारी की सारी राज्य सरकारें करवाएं और उस सेंसस को करवाने के बाद राज्य की सरकारें कुछ ऑडिट करवाएं। उस ऑडिट के बेसिस पे ये आइडेंटिफाई किया जा सकता है कि इस तरीके के सेंसस में क्या प्रॉब्लम हो रही है और फिर केंद्र की सरकार इस प्रकार के सेंसस को टेकअप करेगी, तब ज्यादा बेटर मोडस ऑपरेंडी होगी।
तो इस प्रकार की चीजें निकल के आ रही हैं। यहाँ पे पॉलिटिक्स करने की जरूरत नहीं है, ऐसा केंद्र की सरकार कह रही है। केंद्र की सरकार कास्ट सेंसस अवॉइड नहीं कर रही है, बस हम उसको बेस्ट पॉसिबल तरीके से करवाना चाहते हैं। ये जो सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस 2011 में हुआ था, इस प्रकार से अगला कास्ट सेंसस हो और रिपोर्ट ठीक तरीके से पब्लिश ना हो, वो सही नहीं रहेगा। तो मैं कहूंगा कि गवर्नमेंट का एक सेंसिबल स्टेटमेंट है ये। नेक्स्ट बात करते हैं gangsters falls to bullets in the Delhi court complex. आपको पता ही होगा कि जो जज थे गगनदीप सिंह, उनके सामने ये इंसिडेंट हुआ है। राहुल और जगदीप नाम के दो एसेलेंट्स आए और वो गोगी नाम के क्रिमिनल को मारना चाहते थे। तो इस पर्टिकुलर शूट आउट को लेके एनवी रमना साहब ने डीप कंसर्न बोला है कि भाई रोहिणी कोर्ट कॉम्प्लेक्स में इस प्रकार की हरकतें हो रही हैं, तो ये तो बड़ा गड़बड़ है भाई। कोर्ट कॉम्प्लेक्सेस की सेफ्टी और सिक्योरिटी के ऊपर यहाँ पे एक बहुत बड़ा सवाल उठता है। तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। तो वैसे तो इसके बारे में आपने सुन ही लिया होगा, एग्जाम पर्सपेक्टिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा नहीं मेरे को, और वैसे भी नॉलेज के पर्सपेक्टिव से भी मैं इस वीडियो में ज़्यादा कुछ बताने को था नहीं। अब मैं एक गैंगस्टर के आपको क्रेडेंशियल्स थोड़ा ना बताता फिरूंगा, तो इसलिए मैंने इस न्यूज़ को नहीं बनाया। नेक्स्ट भाई, मोदी जी और कमला हैरिस के बीच में बातचीत हुई। यहाँ पे कुछ खासा बताने वाली बात नहीं। टेररिज्म को लेकर बातचीत, जो प्रेसिडेंट साहब के साथ बातचीत हो रही है वही कमला हैरिस के साथ बातचीत हो रही है। तो प्रधानमंत्री मोदी जी पहुंचे 150 year old Eisenhower executive tower building में, जहां पे वाइस प्रेसिडेंट का सेरेमोनियल ऑफिस है, वहां पे एक दूसरे के साथ बैठ के बातचीत होने लगी। मैं बोलूंगा इस पूरे टॉपिक में एक चीज बड़ी अच्छी है, कमला हैरिस की अगर आप बात करोगे ना तो इनका स्टैंड INDIA के प्रति बड़ा अगेंस्ट रहता है। ह्यूमन राइट्स के इशू को लेके, कश्मीर के मुद्दों को लेके अक्सर कर ये जो कमला हैरिस है वो INDIA के ऊपर कमेंट करती हुई नजर आई है। सबसे खास बात यह है कि जब मोदी जी अभी कमला हैरिस के साथ मिले तो ऐसा कोई भी यहाँ पे स्टेटमेंट कमला हैरिस की तरफ से नहीं आया। मोदी जी ने कमला हैरिस से बात भी की, मोदी जी ने कमला हैरिस को INDIA आने के लिए इन्वाइट भी किया और मुस्कुरा के यहाँ पे एक स्वीट गेस्चर दिया कमला हैरिस जी ने। मतलब कि INDIA की यहाँ पे मैं बोलूंगा फॉरेन पॉलिसी विक्ट्री यही है कि कमला हैरिस के मुंह से एंटी INDIA बातें नहीं निकली, कश्मीर का मुद्दा नहीं निकला, ह्यूमन राइट्स वॉयलेशंस का मुद्दा नहीं निकला। यही अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये पॉलिटिशियंस अक्सर कर INDIA को क्रिटिसाइज करते हुए नजर आते हैं। फिर एक और निकल के आ रही है, म्यांमार के बॉर्डर इलाकों में म्यांमार की जो आर्मी है, जो मिलिट्री जनता, उसका क्रैकडाउन हो रहा है। उसके चलते बहुत सारे रिफ्यूजीज मिजोरम में भाग के आ रहे हैं, ऐसा मिजोरम के लोकसभा के एमपी ने बताया। म्यांमार की मिलिट्री ने एक फ्रेश ऑफेंसिव लॉन्च किया है INDIA के बॉर्डर के पास, अपने ही साइड पे लॉन्च किया है, लेकिन उसके चलते क्या होता है कि जो म्यांमार लोग हैं वो भाग के इंडियन साइड पे आ रहे हैं। अगर आप देखो तो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के ऑफिशियल का ये बोलना है कि भाई 11,500 म्यांमारीज नेशनल्स फरवरी 2021 से लेके अब तक INDIA के अंदर घुस चुके हैं। हालांकि ऐसा नहीं कि वो परमानेंट INDIA के अंदर घुसे हुए हैं, जब Myanmar side of the border पे चीजें स्टेबलाइज होने लगती हैं तो ये म्यांमार साइड पे वापस लौट जाते हैं।
जब वो INDIA साइड पे आते हैं तो इस प्रकार के टेंट्स बना के वो लोग यहाँ पे रहने लगते हैं। जैसे कि ये फकरवान कैंप है मिजोरम में, यहाँ पे म्यांमारीज रिफ्यूजीज हैं जिन्होंने अपना छोटा सा कैंप यहाँ पे बना लिया है और यहाँ पे रह रहे हैं। अब ऑब्वियस सी बात है, ऐसी सिचुएशन में कोई भी रहना नहीं चाहेगा, जैसे इनको मौका मिलेगा ये अपने देश वापस लौट जाएंगे। लेकिन इनके देश में हालात बहुत ज्यादा खराब हैं। एक्चुअली में हुआ यह है कि जो चिन कम्युनिटी है म्यांमार की, जो कि मिजोरम के साथ बॉर्डर पे रहती है, अगर आप मीजो कम्युनिटी की बात करो और चिन कम्युनिटी की बात करो, ये दोनों एक दूसरे के साथ एथनिकली जुड़े हुए हैं। अब ये मान लो बॉर्डर है, इधर मिजोरम है और इधर है आपका म्यांमार, यहाँ पे चिन लोग रहते हैं। अभी इन चिन लोगों की एक फोर्स है जिसका नाम है चिनलैंड डिफेंस फोर्स और चिन नेशनल आर्मी। इसने हथियार उठा लिए म्यांमार की मिलिट्री के अगेंस्ट। तो हुआ ये कि चिनलैंड डिफेंस फोर्स ने और चिन नेशनल आर्मी ने कुछ दिन पहले एक ज्वाइंट ऑपरेशन किया और एक म्यांमार के आर्मी कैंप को कब्जा लिया म्यांमार बॉर्डर के पास, मिजोरम बॉर्डर के पास। वहां पे 12 म्यांमार के सोल्जर्स को डिटेन कर लिया। जब म्यांमार की मिलिट्री जनता को पता चला, उन्होंने खतरनाक तरीके से रिटेलिएट किया और हेलीकॉप्टर्स, फाइटर जेट से यहाँ पे बमबारी होने लगी इन चिन कम्युनिटी के इलाके वाले इलाके में। लेकिन अब वो हेलीकॉप्टर्स और एयरक्राफ्ट इंडियन साइड पे नहीं आएंगे, तो ये जो चिन लोग हैं वो भाग के इंडियन साइड पे घुस गए। तो म्यांमार की साइड पे हालात भाई बहुत ज्यादा खराब हैं। ये जो म्यांमार के चिन हैं, they are ethnically related to Mizoram के मिजोस से, तो इसीलिए ये भाग के INDIA साइड पे आ रहे हैं। अच्छा, ये जो चिन लोग हैं, ये जो प्रो डेमोक्रेसी फोर्सेज है म्यांमार की, उनको यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हैं। ऑलरेडी 11,500 रिफ्यूजीज INDIA में आ चुके हैं, बहुत सारे लोग वापस जाते हैं फिर आ जाते हैं। जैसा मिजोरम के साइड पे हालात होते हैं कुछ इस प्रकार से आपका जो इन्फ्लक्स है रिफ्यूजीज का वो ज्यादा कम होता रहता है। होम मिनिस्ट्री तक हमारी बात पहुंची है, चीजों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश की जा रही है, देखते हैं आगे क्या निकल के आता है। फिर एक न्यूज है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक 22,000 करोड़ की डील साइन की है Airbus के साथ, और उसके चलते 56 C two ninety four, two ninety five transport planes को किया जाएगा, मतलब एक्वायर किया जाएगा। अभी इस कंटेक्स्ट में आज एक न्यूज हमने और देखी है, दोनों को कंफ्यूज मत करिएगा। तो एक न्यूज तो यह है कि भाई 9,000 करोड़ रुपए का ये प्रोजेक्ट था आपका, जो मैंने यहां पे बता रखा है, A330 multi role tanker transport aircraft का, ये मिड एयर रिफ्यूलर्स है। एक तो ये न्यूज है, दूसरी ये न्यूज है, ये 22,000 करोड़ की डील है और यहाँ पे छप्पन C two ninety five transport aircraft खरीदे जाएंगे और ये IAF को 2 साल में दिए जाएंगे। ठीक है, मतलब असल में बात यह है कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो हुआ airbase defence and space Spain वाली कंपनी के साथ। छप्पन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट हैं। क्यों? INDIA के जो 56 एवरो एयरक्राफ्ट हैं वो 1960s के हैं, वो पुराने हो रहे हैं, तो इनके बजाय नए एयरक्राफ्ट आने। अब ये जो नए एयरक्राफ्ट आएंगे इनको काफी हद तक INDIA में मैन्युफैक्चर किया जाएगा और INDIA में जो कंपनी इनको मैन्युफैक्चर करेगी उसका नाम है टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड। तो TASL ने Airbus के साथ यहाँ पे पार्टनरशिप करके INDIA में रॉ एल्यूमिनियम इनगॉट्स का प्रयोग करके सीधे-सीधे एक एयरक्राफ्ट बनाने की टेक्नोलॉजी ईजाद करने की बात की है और पूरी तरीके से Airbus इस प्रकार के एयरक्राफ्ट को बनाने में TASL की मदद करेगा।
अभी के लिए इस चीज के ऊपर बातचीत हो रही है कि किस जगह पे ओवरऑल ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बनाया जाएगा। तो TASL और Airbus दोनों के ऑफिशियल्स पूरे देश में घूम रहे हैं और जगह को आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो 56 एयरक्राफ्ट है ना, इसमें से 16 एयरक्राफ्ट सीधे सीधे फ्लाईओवर कंडीशन से आएंगे स्पेन में। तो ये जो Airbus की कंपनी है स्पेन में, वहां पे पहले 16 एयरक्राफ्ट बनाए जाएंगे, वो INDIA में आएंगे। ये आ जाएंगे अगले 48 महीनों में, 48 महीने कह लीजिए 4 सालों में, ओके, जिसमें से हो सकता है कि एक दो एयरक्राफ्ट अगले 2 सालों में ही आ जाए। और बाकी जो 40 एयरक्राफ्ट हैं वो टाटा ग्रुप कॉन्ट्रैक्ट की डेट से 10 साल के अंदर अंदर बनाएगा। अपने आप में ये C-295 की डील INDIA के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस C-295 aircraft में 5 से 10 टन की कैपेसिटी है। 71 ट्रूप्स और 50 पैराट्रूपर्स को ये ट्रांसपोर्ट कर सकता है एक जगह से दूसरी जगह। लॉजिस्टिकल ऑपरेशंस में ये बहुत इंपॉर्टेंट एयरक्राफ्ट होने वाला है। ओके, तो ये पर्टिकुलर न्यूज हमने यहाँ पे देखी और आज की आखिरी न्यूज पे चलते हैं। बहुत छोटी सी न्यूज है, centre notifies Medical Device Parks Scheme. तो सेंटर ने ओवरऑल 400 करोड़ रुपए यहाँ पे एलोकेट किए हैं टिल फाइनेंशियल ईयर 2024-25। मुझे लग रहा है कि जो 400 करोड़ रुपए का एलोकेशन है वो कम है। बहरहाल यहाँ पे किया क्या जाएगा, यहाँ पे Medical Device Parks बनाए जाएंगे। देखिए INDIA बहुत हद तक मेडिकल डिवाइसेस के लिए, मेडिकल इक्विपमेंट्स के लिए इंपोर्ट पे डिपेंडेंट है। बहुत बड़े-बड़े मेडिकल इक्विपमेंट्स INDIA के अंदर इंपोर्ट करते हैं। तो हम अपनी टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस को मेडिकल इक्विपमेंट्स में बढ़ाना चाहते हैं। तो मेडिकल इक्विपमेंट्स की मैन्युफैक्चरिंग को INDIA में प्रमोट करना है, तो उसी के लिए ये मेडिकल बिजनेस पार्क्स बनाए जा रहे हैं। तो इसमें टेस्टिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज होंगी। मान लो कोई ऐसी पर्टिकुलर प्राइवेट कंपनी है या सरकारी कंपनी है जो कि मेडिकल डिवाइसेस का प्रोडक्शन करना चाहती है, तो मेडिकल डिवाइसेस पार्क में पहले से उसका इंफ्रास्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा, उसकी टेस्टिंग फैसिलिटीज प्रेजेंट होंगी। तो जो भी मेडिकल डिवाइसेस आप बनाओगे उसको आप इस इंफ्रास्ट्रक्चर और टेस्टिंग फैसिलिटीज में जाके टेस्ट कर सकते हो। ओके, सबसे पहले तो यहाँ पे जो मेडिकल डिवाइसेस बनाए जाएंगे वो डोमेस्टिक मार्केट में इन मेडिकल डिवाइसेस को सस्ता कर देंगे और आगे आने वाले समय में अगर हम इकोनॉमीज ऑफ स्केल पे प्रोडक्शन कर पाते हैं तो हो सकता है हम इन मेडिकल डिवाइसेस को एक्सपोर्ट भी करने पड़े, करने लगे, जो कि हम अभी इंपोर्ट करते हैं। अगर नॉर्थ ईस्ट में इस प्रकार की इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी बनाई जाती है तो 90% of the project cost assistance मिलेगा सरकार की तरफ से, और बाकी पार्ट्स ऑफ द कंट्री बनाई जाती है तो 70% असिस्टेंस मिलेगा। हालांकि पर प्रोजेक्ट मैक्सिमम एलोकेशन 100 करोड़ रुपए का होने वाला है। तो मेडिकल डिवाइसेस के प्रोडक्शन के इंफ्रास्ट्रक्चर को INDIA में बढ़ाया जाए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ाया जाए, इसके लिए ही ये पर्टिकुलर स्कीम चालू की गई है Medical Device Parks की। यहाँ पे टेस्टिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी दी जाएगी और ये जो सपोर्ट दिया जाएगा ना 90 और 70% का, ये दिया जाएगा कॉमन इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज के लिए। तो जो कॉमन इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज जो कि हर कंपनी इस्तेमाल कर सकती है, जो कि इस बिजनेस पार्क से आके ऑपरेट करेगी, उस पर्टिकुलर कॉमन इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी को बढ़ाने के लिए 90% हेल्प मिलेगी सरकार की तरफ से नॉर्थ ईस्ट में, और बाकी जगहों पे 70% मैक्सिमम लिमिट होगी हेल्प की 100 करोड़ रुपए।
तो ये कुछ आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी दोस्तों। I hope आपको इन न्यूज़ से कुछ ना कुछ यूजफुल जानने को मिला हो। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। Have a great day friends, good bye. अपना ध्यान रखिए, पढ़ते लिखते रहिए, टेक केयर।